हेलो नमस्कार दोस्तों, budget 2019 की वह पांच घोषणाएं जो सीधे सीधे आपको पहुंचाएंगे लाभ। हाँ दोस्तों, कौन सी पांच घोषणाएं हुई हैं बजट में जो आपको लाभ पहुंचा सकती हैं उसके बारे में मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को दबा दीजिए जिससे मैं ऐसी अच्छी से अच्छी वीडियो बना सकूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप किसी कारणवश वित्त मंत्री पीयूष गोयल का भाषण नहीं सुन पाए हैं तो आइए उन पाँच घोषणाओं के बारे में जानते हैं और आपका सीधा सरोकार करते हैं जिनसे। केंद्रीय वित्त मंत्री पीयूष गोयल ने budget 2019 में इस बार ऐतिहासिक घोषणाएं की। उन्होंने ऐसी ऐसी योजनाएं का ऐलान किया जो सीधे सीधे हमारी और आपकी ज़िंदगी को लाभ पहुंचाएंगे। इतना ही नहीं, इससे हमारी जेब को भी फायदा होगा। अगर आप किसी कारणवश वित्त मंत्री गोयल का भाषण नहीं सुन पाए हैं तो आइए उन पांच घोषणाओं के बारे में जानते हैं जिनके जिनसे आपका सीधा सरोकार है। छः लाख पचास हज़ार की आमदनी पर कोई टैक्स नहीं। वित्त मंत्री पीयूष गोयल ने सबसे बड़ा ऐलान करते हुए कहा कि पाँच लाख की आमदनी पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। अब यह अब तक यह सीमा ढाई लाख थी। अगर आप L I C, medical, P F में निवेश करते हैं तो आपको पूरे पूरे साढ़े छः लाख तक रुपए का कोई टैक्स नहीं लगेगा। आसान भाषा में कहें तो पाँच लाख रुपए तक कमाने पर जो आप तेरह हज़ार रुपये देते थे टैक्स, अब वह जीरो हो गया है। दूसरा, घर खरीदने पर भी मिलेगी दो लाख तक की छूट। मोदी सरकार की तरफ से पहला पहला घर खरीदने पर दो लाख तक की छूट यह सरकार दे रही है इस बजट में, लेकिन अब दूसरा घर खरीदने पर दो लाख रुपए की छूट मिलेगी। यानी अगर आपने पिछले दो साल के भीतर कोई फ्लैट या घर बुक कराया है और आपने होम लोन पर सरकार से दो लाख रुपए तक की छूट ले ली है तो आप दूसरा घर खरीदने का प्लान कर सकते हैं। सरकार आपके दूसरे होम लोन पर भी दो लाख रुपए तक छूट देगी। रेहड़ी पटरी वालों के मिलेगी आजीवन तीन हजार रुपये पेंशन। असंगठित क्षेत्र के मजदूरों को सामाजिक सुरक्षा उपलब्ध कराने के लिए प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना की घोषणा की गई है। इसके तहत श्रमिकों को साठ साल की आयु के बाद तीन हजार रुपये मासिक पेंशन दी जाएगी। इस योजना को लाभ लेने के लिए उनतीस साल से कम उम्र के मजदूरों व श्रमिकों को पचपन रुपये और उनतीस रुपये से ज़्यादा अधिक मासिक सौ रुपये का योगदान करना होगा। इसके साथ ही सौ रुपये की राशि सर, सरकार की तरफ से भी दी जाएगी। इससे दस करोड़ श्रमिकों को फायदा होगा। इस योजना में ऑटो रिक्शा चालक जैसे असंगठित क्षेत्र के उन सभी कर्मियों को लाभ होगा जिनकी आय पंद्रह हजार रुपये से प्रतिमाह कम है। किसानों को छः हजार रुपये सालाना पेंशन मिलेगी। वित्त मंत्री पीयूष गोयल ने प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि नाम से एक नई योजना के तहत छोटे किसानों को तीन किस्तों में सालाना छः हजार रुपये की नकद सहायता देने का ऐलान किया है। इस योजना के तहत खजाने पर सालाना पचहत्तर हजार करोड़ रुपए की वार्षिक बोझ पड़ेगा। यह सहायता दो हेक्टेयर से कम जोत वाले किसानों को उपलब्ध होगी।
ब्याज आय पर टीडीएस की सीमा बढ़कर चालीस हजार रुपये। वित्त मंत्री पीयूष गोयल ने शुक्रवार को ब्याज से होने वाली आय पर स्रोत कर की कटौती टीडीएस की सीमा सालाना दस हजार रुपये बढ़ाकर चालीस हजार रुपये तक का प्रस्ताव दिया। उन्होंने दो हज़ार उन्नीस से बीस का बजट लोकसभा में पेश करते हुए कहा कि उससे उन वरिष्ठ लोगों का तथा छोटे जमाकर्ताओं को फायदा होगा जो बैंकों और डाकघरों की जमा राशि में ब्याज पर निर्भर करते हैं। अभी तक ये जमाकर्ता दस हजार रुपये प्रति वर्ष तक की ब्याज आय कर कटे कर का रिफंड कर सकते थे। दोस्तों, इस बजट के बारे में अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट बॉक्स में दें। नमस्कार।
डंडी।